नमस्कार, मैं हूं आपके साथ कावेंद्र चौहान। शहरों की खबरें दिखाकर तो सुर्खियां हर कोई बटोरता है, लेकिन गांव देहात में खबरें स्क्रीन पर उकेरने के लिए कोई सामने नहीं आता। लेकिन अब ऐसा नहीं होगा, क्योंकि News World India ने बीड़ा उठाया है गांव-गांव जाकर खबरों की हकीकत जानने का। और इसी बीच News World India की टीम पहुंची यूपी के जिला muzaffarnagar के गांव खेड़ी में। रिपोर्ट देखिए और अंदाजा लगाइए।
यूपी का जिला muzaffarnagar सियासी स्तर पर हमेशा सुर्खियां बटोरने वाला शहर, लेकिन इसके इर्द गिर्द आने वाले गांव के हालात क्या हैं, आज आप अपनी आंखों से देखिए। News World India की टीम सबसे पहले पहुंची खेड़ी गांव, जिसकी हालत बद से बदतर है। मानो यहां की सड़कों ने कभी जीवन में विकास कार्य देखा ही नहीं। सड़कों पर गंदे तालाब बने हुए हैं। हालत यह है कि यहाँ के लोगों को गंदगी और सड़कों के गड्ढों में भरे गंदे पानी से होकर गुजरना पड़ता है। यहाँ तक कि इस गांव की सड़कों की वजह से यहाँ के लड़की लड़कों के रिश्ते नहीं होते। तमाम शिकायतों के बाद भी इस गांव में सड़क निर्माण कार्य नहीं हो पाया। आजाद भारत में ये लोग गंदगी और समस्या से आजाद नहीं हो पाए। पेश है हमारी खास रिपोर्ट। दरअसल ये गांव मुजफ्फरनगर जिले के दाहखेड़ी गांव है। वही मुजफ्फरनगर जो दंगों की आग से पूरी दुनिया में मशहूर हुआ, वही मुजफ्फरनगर जहां से बाबा टिकैत ने किसानों के आंदोलन की रणनीति बनाई, वही मुजफ्फरनगर जहां से किसानों के मसीहा बाबा टिकैत ने अपनी भारतीय किसान यूनियन का निर्माण किया, वही मुजफ्फरनगर जहां की गुड़ की मंडी सबसे ज्यादा मशहूर है और यहां गुड़ की मंडी के रेट खोलती है। सभी जगह उसी रेटों पर गुड़ खरीदा और बेचा जाता है। लेकिन देश की आजादी के इतने साल के बाद भी यहाँ के लोग गंदगी और समस्याओं से आजाद नहीं हो पाए।
पंचायत चुनाव सर पर है, लेकिन किस तरीके से गांवों में काम हुआ है उसकी बानगी हम आपको दिखाएंगे। इस वक्त मैं मौजूद हूं मुजफ्फरनगर के दाखेड़ी गांव में। पीछे कैमरे से कहूंगा दिखाएं कि किस तरीके की तस्वीर यहां बनी हुई है। और ये रास्ता आज से ऐसा नहीं है, काफ़ी समय से ऐसा है। कई योजनाएं आती हैं जाती हैं, लेकिन यहाँ के लोगों को इस रास्ते से दो चार होना पड़ता है। समस्याओं का अंबार है, आने जाने वालों को काफ़ी दिक्कत होती है। जो यहाँ इबादत करने वाले लोग हैं वो नहीं निकल पाते हैं, जो बच्चे हैं स्कूल जाने वाले लोग हैं वो इसमें फंस जाते हैं। बच्चों को ऊपर जूते लेकर के, किताब लेकर के जाना पड़ता है। जो यहाँ से लोग गुजर रहे हैं वो मेरे साथ मौजूद हैं, अभी फंस गए थे। क्या नाम है आपका?
ये सचिन नाम है।
सचिन, ये बताइए आप इधर से कहाँ से आ रहे हैं,
मैं बिल बना के आ रहा हूँ भैया, मीटर चेक कर रहा हूँ बिल।
क्या करते हैं आप? ये बताइए, ये रास्ता ऐसा है, आपको समस्या हुई यहाँ पर आने में?
बड़े भैया समस्या ही समस्या है पूरी।
कब से देख रहे हैं आप इसे?
मेरे 4 महीने हो गए भैया, 4 महीने से आ रहा हूँ मैं यहाँ पे।
अच्छा, तो ये हालात आप 4 महीने से ऐसे देख रहे हैं, कभी देखा कि यहाँ की निकासी की व्यवस्था की गई हो, साफ सफाई की व्यवस्था?
बड़े भैया अब तक तो कोई नहीं वो नहीं मैंने देखे साफ सफाई, ऐसे ही 4 महीने हो गए, 4 महीने से यही कंडीशन है।
तो बिल्कुल इनको 4 महीने हो गए हैं, लेकिन यहाँ के जो ग्रामीण हैं उनको इतनी समस्याएं हैं। आप देखेंगे यहाँ तमाम जो हुजूम है वो पहुँच चुका है News World India की टीम के बाद, और ये लोग चाहते हैं कि रास्ता बन जाए, लेकिन अभी पंचायत राज चुनाव, पंचायत राज की बात करें, ग्राम पंचायत और जिला पंचायत दोनों भंग हो चुके हैं। ऐसे में अब जो नेता हैं वो केवल चुनाव लड़ने के लिए मैदान में आ रहे हैं, वोट मांगने आ रहे हैं, लेकिन इस समस्या का निदान अभी तक किसी ने नहीं कराया है। ये बताइए आप इबादत करने जाते होंगे यहाँ से निकल करके, कितनी समस्या होती है और कभी आपने शिकायत की इसकी?
बहुत समस्या ही समस्या है जी। कई बार कह चुके कि रास्ता बन जाना चाहिए, जंगल जाने वालों को भी बहुत परेशानी है, नमाज पढ़ने वालों को बहुत ज़्यादा परेशानी है और गांव वालों को तो परेशानी है, जब मकान है जाना तो पड़ेगा ही उनको अपने घर पर, लेकिन निकलने में बहुत दिक्कत होती है बच्चों को। एक हाथ में चप्पल, कभी कभी गिर भी जाते हैं बच्चे, बहुत शिकायत आती है यहाँ पे।
इस गांव के प्रधान इरशाद हैं, जबकि इस इलाके की जिला पंचायत सदस्य सुभानी है, लेकिन इन दोनों ने मिलकर ही इस गांव में कोई विकास कार्य नहीं किया। तमाम शिकायतों के बाद भी इन लोगों ने यहां की सड़कों की सुध नहीं ली। हैरत की बात तो तब होती है जब यहां के लोगों ने तहसील दिवस से लेकर जिलाधिकारी दफ्तर तक के चक्कर काटकर इस सड़क के निर्माण की गुहार लगाई, लेकिन आज तक कुछ नहीं हो पाया। ये एप्लीकेशन इस बात की गवाह है कि केवल पत्रचार के अलावा धरातल पर कुछ नहीं होता। भले ही यहाँ के लोगों ने अधिकारियों के यहाँ जाकर शिकायती पत्र दिए हो, लेकिन वह शिकायती पत्र डस्टबिन के अलावा किसी भी अधिकारी की टेबल पर नहीं पहुंचे, और अगर पहुंचे भी तो उन्हीं अधिकारियों ने उनको रिसाइकिल बिन कर दिया। ऐसे में सवाल उठता है कि नेता वोट लेने के बाद आखिर जनता को कैसे और क्यों भूल जाते हैं।
हम गणतंत्र दिवस भी मनाते हैं, 15 अगस्त भी मनाते हैं, देश आज़ाद हो गया है, नारे लगाते हैं, लेकिन इस गंदगी से अभी तक इन लोगों को आज़ादी नहीं मिली है। और नेता आ रहे हैं, जा रहे हैं, वोट मांगते हैं, लेकिन जो समस्याएं बनी हुई है इससे ग्रामीण काफ़ी परेशान है। ये बताइए, आप यहाँ रहते हैं, कब से आप इसको देख रहे हैं, क्या शिकायत आपने कभी की है पहले?
ये तो 4-5 साल से ऐसा ही है जी। जब भी है मतलब यही दिक्कत है, जो कभी किसी से कहते हैं, प्रधान से भी किसी से भी, तो इसकी कोई सुनवाई नहीं होती।
कौन है आपके यहाँ प्रधान जी, कौन है?
प्रधान है हमारे यहाँ इरशाद प्रधान जी।
तो आपने शिकायत की कभी आप लोगों ने?
हमने शिकायत की है जी, वे कह देते हैं इधर जोड़ नहीं है, पानी की समस्या है, कहीं निकलने का पानी का समाधान नहीं है, पानी का समाधान करा दो तो मैं रास्ता लगवा दूंगा, इस तरीके से कह देते हैं।
तो निकासी की व्यवस्था भी तो इन्हीं लोगों की है कि निकासी कौन कराएगा?
बस ये व्यवस्था हम तो कई बार कह चुके जी, इसकी कोई समाधान नहीं है।
जिला पंचायत सदस्य कौन है आपके यहाँ पर?
सुभानी है जी।
कभी आते हैं इधर को?
इधर तो कभी नहीं आते जी मैं जब से वे।
शिकायत की कभी? कभी शिकायत की
कभी भी शिकायत नहीं की जी, एक बार भी नहीं।
नहीं? आपने शिकायत की उनसे इस बारे में?
हाँ, हमने की, वे तो कुछ अमन नहीं करते इस पर रास्ते पे।
तो आपने उच्च अधिकारी यहाँ बैठते हैं, जिलाधिकारी बैठते हैं और तमाम लोग बैठते हैं, कार्यदायी संस्था भी है, कभी आप शिकायत लेकर पहुंचे? क्योंकि जिस तरह के हालात यहाँ बने हुए हैं, बच्चे कैमरे में एक बार दिखाएं, देखिए किस तरीके हालात हैं। और जो ये बच्चे हैं ये पानी में निकल कर आते हैं और ये हालात मॉर्निंग में भी सुबह में होते हैं जब बच्चे स्कूल जाते हैं और जो यहाँ से जमाती निकलते हैं, इबादत करने वाले लोग निकलते हैं, ग्रामीण निकलते हैं, किसान निकलते हैं, हालात बद से बदतर है, निकासी की व्यवस्था नहीं है। सिलसिले में शिकायत की कभी?
जी कई बार शिकायत कर अधिकारियों से भी करी, साथ प्रधान से भी करी, नु कह देते हैं नु को इधर जोड़ नहीं है, कोई कहाँ पानी गिरे है, इसके कोई समाधान नहीं है, तो ऐसे ही रहेगा।
उच्च अधिकारी शिकायत की? ऐसे ही रहेगा।
अब जब वोट मांगने नेता लोग आएंगे तो आप क्या कहेंगे उनसे, क्या आप ऐसे लोगों को वोट देंगे?
बस जब वोट का टाइम आया जी, जब तो कहते हैं नु को हम इसका समाधान करेंगे, उसके बाद फिर कोई कार्रवाई नहीं होती।
ग्राम पंचायत की बात की जाए तो प्रधानों के बस्ते छिन चुके हैं और अब अधिकारियों ने ही गांव की बागडोर संभाली हुई है, जबकि जिला पंचायत भी भंग हो चुकी है और जिला पंचायत अध्यक्ष से लेकर सदस्य तक सभी लोग दोबारा चुनावी मैदान में उतर रहे हैं। इधर गांव में ग्राम प्रधान प्रत्याशी से लेकर बीडीसी तक के प्रत्याशी अपने पोस्टर बैनर लगवाकर ताल ठोक रहे हैं, लेकिन माननीय बनने के बाद अपने दावों और वादों को भूलकर केवल मलाई खाने में लग जाते हैं और ये जनता हमेशा की तरह गंदगी समस्याओं से दो चार होती रहती है।
ये बताइए त्याग जी, ये आप कहाँ रहते हैं यहाँ इस रोड पर?
मेरा रोड यो यही है जी, मेरा मकान यो पेड़ खड़ा, मेरा मकान में खड़ा जी।
जी जी जी।
मैं बहुत परेशानी में है जी, हमारा सारा मोहल्ला परेशान है जी। यो
अच्छा, कैसे निकलते हैं फिर यहाँ को, कैसे?
धोती चढ़ा के ऊपर को चप्पल हाथ में लेके ऐसे निकलते हैं जी हम।
हाँ, अच्छा,
सभी बालक बच्चों के कोई अच्छा रिश्तेदार नहीं आता यहाँ से, अच्छा कोई रिश्ते वाला नहीं आता, हमारे बच्चे परेशान हैं। मच्छरों से मातक मच्छरों का बहुत बड़ा यहाँ से गंदगी की वजह से मच्छर बहुत बेतुका हमें परेशान कर रहा।
गंदगी की वजह से मच्छर आते,
एक बच्चा तो मेरा उसमें आ गया था गला घोटू में, इसी पानी की वजह से दिल्ली एक महीना रह गया मेरा बच्चा।
अच्छा, परेशानी हो गई थी।
जी जी जी, बहुत परेशान हुए जी हम तो इसमें।
अच्छा, आपने शिकायत किस किस की है इसकी इस संबंध में?
कलेक्टर के करीब मुजफ्फरनगर तहसील दिवस में यहाँ से कलेक्टर इसके करीब तहसील दिवस का क्या आएगा जो, हाँ तहसील दिवस में करी थी।
हाँ, तहसील दिवस लगा।
आज से नहीं मैं तो 1.5 साल से बन रहा जी, मैं 2 साल से बन रहा समय में कोई सुनवाई नहीं हो रही ना कोई आता है।
अच्छा, विधायक कौन है आपके यहाँ पर?
विधायक यहाँ से आएगा संजू बालियान, विक्रम
संजीव वाले सांसद हैं,
सैनी है जी, कोई सुनवाई नहीं करता। बालियान भी नो कहे उनको मुसलमानों का इसमें कोई वो नहीं देने का, मैं बिल्कुल भी कोई काम नहीं दूंगा। हमने सुभानी को लिखा, सुभानी यहाँ से आया रास्ता जी, यहाँ से मापा भी उसने मपवा के वो वहाँ चला गया जी SDM के यहाँ।
जिला पंचायत सदस्य।
SDM ने एकदम कुछ लोग हमारे खिलाफ जो हैं वे वहाँ पहुँचे SDM के, उन्होंने कहा देखो जी रास्ता नहीं बनने का, जो पानी वहाँ यहाँ को निकलने का, करीब में पास में एक नाली है सरकारी, उसमें पानी जा रहा था जी, बड़ा बढ़िया सुधार हो रहा था इसका। तो उन्हें प्रधान ने और 2-3 आदमी रोड अटका दिया इसमें, नहीं होने दिया।
अड़ंगा अटका दिया। अच्छा, यही रास्ता ऐसा है गांव में या और भी रास्ता ऐसा है?
रास्ते और भी हैं जी यहाँ, ऐसे रास्ता कोई सफाई का कोई काम नहीं आया यहाँ से, ना कोई करने देता। जिला हमारे जो प्रधान जी थे, प्रधान जी ने कोई काम नहीं होने दिया।
जो ग्रामीण इलाकों की समस्या है, आप ग्राउंड जीरो पर देख सकते हैं किस तरीके के हालात बने हुए हैं। लोगों को इन समस्याओं से निजात दिलाने के लिए शासन हो, प्रशासन हो या उनके नुमाइंदे हो, किसी ने कोई कोशिश नहीं की है। ऐसे में हम आगे भी गांवों का निरीक्षण करेंगे, आगे भी जनता को और लोगों को बताएंगे क्या हालात बने हुए हैं, सिस्टम और जो सिस्टम से जुड़े लोग हैं वो किस तरीके से जनता का, इन लोगों का माहौल उड़ाते हैं, जो जो ये बेल्ट है पूरी, ये ग्रीन बेल्ट कही जाती है, किसानों से जुड़ी बेल्ट है। मुजफ्फरनगर वही इलाका है, वही जिला है जहां से राकेश टिकैत आते हैं और भारतीय किसान यूनियन का निर्माण मुजफ्फरनगर से हुआ है। ऐसे में यहाँ पर किसानों की समस्या इतनी ज़्यादा है कि इसका निदान करने के लिए कोई आगे नहीं आता।
इस गांव में ये अकेली सड़क नहीं जहां की हालत इतनी खराब हो, इससे बदतर इस गांव के दूसरे छोर की सड़कें हैं जहां भी हालात बद से बदतर हैं। किसानों को इन सड़कों पर अपने वाहन ले जाने में दिक्कत आती है, जबकि इबादत करने वाले बुजुर्ग यहां गिर तक जाते हैं और जो बच्चे स्कूल जाते हैं उनको अपने जूते किताब हाथों में लेकर इस गंदगी भरे रास्ते से निकलना पड़ता है। बावजूद इसके अधिकारियों से लेकर नेताओं तक के दिल नहीं पसीजता और वे इस सड़क का निर्माण कराने के लिए तैयार नहीं है।
इस रिपोर्ट में फिलहाल इतना ही। बाकी देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए देखते रहिए News World India. धन्यवाद।